नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, चाहे कैसा भी कफ क्यों ना हो, नारियल तेल और शहद का ये प्रयोग उसको सुखा देगा। बस आप एक बार आजमा कर तो देख लें। जब शरीर की इम्यूनिटी कम हो और मौसम बदल रहा हो तो शरीर को सर्दी और कफ हो ही जाती है। वैसे कफ होना कोई बड़ी समस्या नहीं है, बल्कि इससे तो गला साफ हो जाता है। जब भी फेफड़े में कफ जमा हो तो घरेलू उपचार करने से राहत मिलती है। अगर आपको भी कफ की समस्या बार बार सताती है या फिर आपके बच्चे को हर वक्त कफ रहता है तो आप हम जो नुस्खा बता रहे हैं इसका प्रयोग अवश्य करके देखें एक बार। नारियल तेल और शहद का अद्भुत मिश्रण प्रयोग करें। जी हाँ, नारियल तेल में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं और शहद में एंटी माइक्रोबियल और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। इन दोनों को अगर मिलाकर सेवन किया जाए तो कफ से तुरंत ही छुटकारा पाया जा सकता है। डॉक्टरों का कहना है कि अगर आप कफ से पीड़ित हैं तो रोज़ाना दिन में दो बार या एक से दो चम्मच शहद को नारियल तेल में मिक्स करके पीना चाहिए आपको। अगर इस मिश्रण में थोड़ा सा नींबू का रस भी मिक्स कर दिया जाए तो इसका असर दुगना हो जाता है। तो अब आप बहुत ज़्यादा वक्त ना गंवाएं। अगर आप कफ से परेशान हैं तो आप नारियल ऑयल में शहद मिक्स करके और उसका सेवन स्टार्ट कर दें, आपको छुटकारा मिल जाएगी इस समस्या से, यानी कि आपके कफ की समस्या से। जी हाँ दोस्तों, और सर्दियाँ चल रही हैं, इस मौसम में सबसे ज़्यादा ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। इसीलिए आज का हमारा जो वॉइस ओवर था इसी सब्जेक्ट को टारगेट करते हुए था। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।